आज के इस वीडियो में हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है the first and the last terms of an AP are 7 and 49 respectively. If sum of all its term is 420, find common difference. हमें कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है। फर्स्ट और लास्ट टर्म हमें गिवन है 7 एंड 49 और हमें सम गिवन है इन सभी टर्म्स का कितना है 420। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आप सभी को फर्स्ट टर्म गिवन है, फर्स्ट टर्म है आपकी 7 और आपको यहाँ पर लास्ट टर्म गिवन है यानी कि एल। एल को ही हम ए एन कहते हैं और ये हमें गिवन है 49 और यहाँ पर आप सभी को सम गिवन है, ये है आप सभी का 420। अब यहाँ पर से आप सभी को कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है। अगर हमें एन की वैल्यू पता लग जाए तो फिर हम कॉमन डिफरेंस आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पर से हम एन की वैल्यू निकालते हैं। एस इस सम का आपका फॉर्मूला होता है एन अपॉन टू ब्रैकेट में A plus L is equal to 420। यहाँ पर से हमारी को ए की वैल्यू पता है, एल की वैल्यू पता है, एन की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी और फिर हम ए एन के फॉर्मूले से डी की वैल्यू निकाल लेंगे। ये हमारा ए एन का फॉर्मूला होता है A N is equal to A plus N minus one multiply में डी। यहाँ पर से हम डी की वैल्यू निकाल लेंगे जब हमें यहाँ पर एन की वैल्यू पता लग जाएगी, पता लग जाएगी। उसकी वैल्यू हम यहाँ पर से निकालते हैं। एन अपॉन टू ब्रैकेट में ए की वैल्यू हमारी 7 और जो हमारी लास्ट टर्म है वो है 49 is equal to 420। N by two इन दोनों को ऐड करते हैं, ये आएगा हमारा 56 is equal to 420। 2 से ये कैंसिल आउट होगा 28 बार में, एन की वैल्यू आएगी 420 बाय 28। 7 के टेबल से कैंसिल आउट करते हैं इसको। 7 के टेबल में 42 आता है 6 बार में और ये 0। यहाँ पर 7 के टेबल में 28 आता है 4 बार में, 4 से ये जाएगा 15 बार में, तो फिर आपकी एन की वैल्यू आ गई 15। और इसको जब मैं यहाँ पे पुट करता हूँ A N is equal to A plus 15 minus 1 multiply में डी, और यहाँ पर आपको ए की वैल्यू पता है, ए की वैल्यू है 7। ए एन, ए एन को ही आप लास्ट टर्म कहते हैं। लास्ट टर्म है आपसे आएगी 49। अब इसकी वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देते हैं, 49 is equal to ए की वैल्यू आपसे आएगी 7 plus fifteen minus one fourteen D seven उधर जाके माइनस का हो जाएगा, यहाँ पे बच जाएगा हमारा forty two is equal to fourteen D. यहाँ पर से हम इसको डिवाइड कर देते हैं, ये आएगी हमारी थ्री, डी की वैल्यू आ गई हमारी थ्री, और कॉमन डिफरेंस हमें इसमें फाइंड करना था तो फिर कॉमन डिफरेंस आ गया हमारा थ्री। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। एक और बार बता देता हूँ क्या क्या हमने किया। हमें यहाँ पर फर्स्ट टर्म गिवन थी सेवन, लास्ट टर्म गिवन थी यानी कि ए एन फोर्टी नाइन। यहाँ पर से हमने सम का फॉर्मूला लगाया एन बाय टू ब्रैकेट में A plus L is equal to four twenty. यहाँ पर से हमने एन की वैल्यू निकाल ली। एन की वैल्यू आई थी हमारी फिफ्टीन, फिफ्टीन को हमने यहाँ पे पुट करा ए एन के फॉर्मूले में। ए एन का फॉर्मूला होता है हमारा A N is equal to A plus N minus one multiply में डी। यहाँ पर से हमने एन की वैल्यू पुट कर दी फिफ्टीन और आगे हमने ए की वैल्यू पुट कर दी और ए एन, ए एन आपका लास्ट टर्म है, जैसे कि मैंने आपको बताया ए एन आपका हमेशा लास्ट टर्म होता है, is equal to forty nine, ये हमें गिवन था। यहाँ पर से हम डी की वैल्यू निकाल लेंगे, डी की वैल्यू आ गई आपकी थ्री और यही आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जैसे दबा देना। मिलते हैं आपसे इस नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।